हेलो दोस्तों, मैं क्लास 5 का यूनिट 13 यानि सिंपल इंट्रेस्ट का वर्क सिट वन बता रहा हूं चलिए शुरू करते हैं नमर वन है जो मनी हम लोग डिपोजिट करते हैं दोस्तों जमा करते हैं तो उसको क्या कहते हैं? तो वो होता है प्रिंसिपल P-R-I-N-C-I-P-A-R A नमर का हुआ दोस्तों B नमर बता रहा हूँ The extra money paid by the bank is called जो extra money हम लोग जो डिपोजिट किये प्रिंसिपल था जो extra money bank हम लोग को देता है तो उसको कहते हैं interest I-N-T-E-R-E-S-T C नमर में है The period of time For which money is kept in a bank is called जो period of time होता दोस्तों तो उसको time ही कहते हैं मतब जितना साल के लिए जमा किया है जितना महिना के लिए Day भी हो सकता है इसका प्रिंसिपली कुछ भी तो इसको time ही कहते हैं दोस्तों D number में The money borrowed from a bank is called जो money borrowed मत्ब उधार लेते हैं bank से दोस्तों जो money उधार लेते हैं bank से तो उसको लौन केते हैं कृ कहते हैं? लौन केते हैं Next है E number Extra money charged by the bank for every hundred rupee यह deposit is coal जो extra money charge करता है तो उसको क्या करते हैं इंट्रेस्ट करते हैं इसको भी दोस्तो तो यह भी इंट्रेस्ट हो जाएगा दोस्तो हो गया दोस्तो मैं आप सारा वीडियो देख सकते हैं लगतार डीडियो बना रहे हैं चले मिलते हैं अगले वीडियो पर